कुछ एस्पिरेंट्स जो कैंडिडेट compete करना चाहते हैं सब इंस्पेक्टर्स की पोस्ट के लिए, जो अभी रिसेंटली एडवर्टाइज हुई हैं। Advertisement notice number six of two zero two one dated twenty first of October two zero two one जिसके माध्यम से तकरीबन 800 वैकेंसीज एडवर्टाइज हुई हैं होम डिपार्टमेंट की तरफ से जो रेफर हुई थी J and K S S R B को फॉर सिलेक्शन। इस एडवर्टीजमेंट में एक कंडीशन है जिसमें मिनिमम एज 18 साल और मैक्सिमम एज 28 साल रखी है जनरल कैटेगरी candidates के लिए। अब candidates जो एस्पायर कर रहे हैं compete करने के लिए, उनका एक ग्रीवेंस है कि 2016 में लास्ट एडवर्टीजमेंट निकली थी, तकरीबन पाँच या साढ़े पाँच साल के बाद ये दोबारा री एडवर्टाइज हुई हैं तकरीबन 800 वैकेंसीज। ये आप सब जानते हैं कि वैकेंसीज जो हैं सब इंस्पेक्टर्स की या कोई और भी वैकेंसीज हर साल एक्रू होती हैं। जब कोई सब Inspector प्रमोट होता है, Inspector बनता है, उसकी वैकेंसी सब Inspector की खाली हो जाती है। जब कोई रिटायर होता है, उसकी वैकेंसी खाली हो जाती है। तो ये हर साल एडवर्टाइज होनी चाहिए। आपको पता है, ये भी पता है कि सुप्रीम कोर्ट ने 2000 में सूर्य प्रकाश गुप्ता के केस में स्टेट ऑफ जे को एक वार्निंग दी थी वर्चुअली कि आप जो है अडाकिज्म पे अडाकिज्म प्रमोट करते हो, सब्सटैंटिवली वैकेंसीज हर साल री एडवर्टाइज नहीं करते। वो सुप्रीम कोर्ट की ऑब्जर्वेशन से क्यों लेते हुए जे एंड के में रूल्स बने थे Jammu and Kashmir reference to Public Service Commission and J and K S S R B rules two thousand five. उन रूल्स में साफ लिखा है, रूल टू है कि डायरेक्ट रिक्रूटमेंट वैकेंसीज चाहे वो सब इंस्पेक्टर्स की हों चाहे कोई और हो, वो साल में दो बार जो है वो रेफर होनी चाहिए रिक्रूटमेंट बोर्ड को, एक जनवरी में एक जुलाई में। और आप ये भली भांति जानते हैं, अगर ये पाँच साल वैकेंसीज एडवर्टाइज नहीं हुई, अगर ये दो दो बार एडवर्टाइज हुई होती पिछले पाँच साल में, जो बच्चे उस टाइम 18 साल या 21, देखिए ग्रेजुएशन मिनिमम एलिजिबिलिटी है, ग्रेजुएशन 21 साल से पहले नॉर्मली कोई करता नहीं है, तो सात साल उनको चांस मिलता है। तो अगर ये पाँच साल में दस बार पोस्टें एडवर्टाइज हुई होती तो इन बच्चों को दस चांसेस मिलते। चलो दस बार नहीं होती, पांच बार एडवर्टाइज होती तो पांच चांसेस मिलते। आप कुछ बच्चे बाईस साल की एज में ग्रेजुएशन करते हैं, कुछ इक्कीस साल में। जिन्होंने बाईस साल की एज में ग्रेजुएशन की उनको तो एक चांस मिला, कईयों को एक भी नहीं मिला होगा। तो ये जब रूल्स में प्रोवाइडेड है कि हर साल वैकेंसीज एडवर्टाइज होनी है तो क्यों नहीं कहेगी? रूल थ्री और रूल फोर में लिखा है कि जो डिपार्टमेंट नेग्लिजेंट होगा इन वैकेंसीज को एसएसआरबी को नॉन गेस्टेड और पीएससी को गेस्टेड पोस्ट रेफर करने में, उसके खिलाफ एडमिनिस्ट्रेटिव एक्शन होगी। आप बताइए, फेलियर ब्यूरोक्रेट्स की है, फेलियर ऑफिसर्स की है, और नुकसान किसको हो रहा है? candidates को हो रहा है। वो ये ये जो कोई बैग नहीं कर रहे candidates, अपना राइट जो है रूल्स के अंडर जो प्रोवाइडेड है वो राइट मांग रहे हैं कि हमें वन टाइम एक्सेप्शन पांच साल की रिलैक्सेशन दी जाए। जो रिलैक्सेशन जो है, देखिए अगर तो ये वैकेंसीज पांच साल एडवर्टाइज एडवर्टाइज हुई होती अब इनका राइट जो है वो एक्रू कर रहा है, वो राइट फ्लो हो रहा है इनका रूल्स के अंदर। रूल्स किसने बनाए? सरकार ने बनाए। सरकार अपने ही रूल्स को वायलेट करती है तो उन candidates का राइट है जो टेक अवे होता है। तो मेरी आपके माध्यम से ऑनरेबल Lt.Governor साहब से, कमिश्नर सेक्रेटरी या प्रिंसिपल सेक्रेटरी होम डिपार्टमेंट से और डीजीपी जम्मू कश्मीर से ये एक रिक्वेस्ट है कि इन बच्चों के साथ जस्टिस किया जाए और जो इनजस्टिस इनके साथ पाँच साल में हुआ है उसको अनडू किया जाए और एज वन टाइम एक्सेप्शन इनको पाँच साल की रिलैक्सेशन अपर एज में अट्ठाईस साल से बढ़ा के तैंतीस साल या बत्तीस साल तक वन टाइम दी जाए, ताकि इनका जो राइट है, जो टेक अवे हुआ है, वो इनको रेस्टोर हो। इतना ही मेरा कहना है। और इससे एक चीज और होगी, देखिए, सिलेक्शन बोर्ड या पीएससी सिलेक्शन क्यों करती है? ताकि मेरिटोरियस बच्चे आगे आएं। और ये 800 वैकेंसीज सिर्फ 2021 की 21 में क्रिएट नहीं हुई, ये वो वैकेंसी हैं जो 2017 में, 18 में, 19 में और 20 में और 21 में अक्रू हुई हैं। आपने क्लब करके एक ही साल में इनको एडवर्टाइज कर दिया और एक ही झटके में बोल दिया कि 18 मिनिमम एज, 28 मैक्सिमम एज। अगर आप सतारह की वैकेंसी सतारह में एडवर्टाइज करते, अठारह की अठारह में करते, उन्नीस की उन्नीस में करते, बीस की इक्कीस बीस में करते, तो इक्कीस की आप करते तो तकरीबन सौ वैकेंसीज होनी थी। अब इन candidates का पिछली सात सौ वैकेंसीज पे राइट जा रहा है। तो मेरी आपके माध्यम से Lt.Governor साहब से यही अपील है कि अगर आप इन बच्चों को चांस देते हैं, इन 800 वैकेंसीज के अगेंस्ट ज़्यादा बच्चे कंपीट करेंगे और जब ज़्यादा बच्चे कंपीट करेंगे तो मोस्ट मेरिटोरियस बच्चे सेलेक्ट होंगे। जैसे आप अपने अभी देखा जम्मू में एक बच्चे ने नाम रोशन किया है, सात सौ बीस में से सात सौ बीस नंबर लिए हैं। हो सकता है इन अनफॉर्चुनेट बच्चों में ही कोई ऐसा बच्चा निकले जो सबसे ज़्यादा एक्सेल करे, सबसे नंबर वन आगे आ, आ जाए मेरिट में। तो इसलिए ये ना ही उन सिर्फ बच्चों के साथ जस्टिस होगा, बल्कि बेल्ट फोर्स जो पुलिस फोर्स है इसमें भी मेरिटोरियस बच्चे सेलेक्ट होंगे और अच्छी सर्विस रेंडर करेंगे पब्लिक को और लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज को इससे इसमें बेनिफिट होगा।